तो दोस्तों जानेंगे इंडिया मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट की भारतीय मौसम विभाग के अनुसार और राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार अपने राजस्थान का मौसम कैसा रहेगा और किन किन जिलों में भारी बारिश की संभावना है, मैं आपको बता देता हूँ। ये भारतीय मौसम विभाग द्वारा अपडेटेड न्यूज़ है जो कि पूरी तरह सटीक है और इसमें अपने राजस्थान की स्थिति क्या बदल गई है ये भी हमें जान लेना चाहिए। अब अपने राजस्थान की स्थिति यदि दोस्तों देखते हैं तो ये अपने राजस्थान है और इस राजस्थान की ये पूर्वी जो क्षेत्र हैं दोस्तों, पूर्वी जो ज़िले हैं वो येलो क्षेत्र में आ चुके हैं। ये इसका मतलब है दोस्तों आज अपने राजस्थान में भारी बारिश की संभावना है। कई ज़िलों में तो सुबह से ही बादल छाया हुआ है और कहीं पर बारिश भी प्रारंभ हो चुकी है और आज शाम तक तो दोस्तों कई ज़िलों में भारी बारिश होने वाली है। आपके यहाँ मौसम कैसा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। हो सकता है आपके गांव में बारिश हो रही हो या आपके तहसील में बारिश हो रही हो और आपके पड़ोसी तहसील में बारिश नहीं हो रही हो, तो इसका मतलब ये नहीं है दोस्तों कि आपके ज़िले में बारिश नहीं हो रही, आपके ज़िले में बारिश हो रही है। इसलिए आप कमेंट करके बताया करो अपने ज़िले क्षेत्र का नाम और बारिश यानी कि मौसम का, जाकि ताकि आप ही के ही ज़िले के अन्य लोगों को भी उसके बारे में पता चले। तो दोस्तों स्थिति हम आपको पूर्ण बताएंगे। और यहाँ पर अगर अपन बात कर लेते हैं अपने पश्चिमी राजस्थान की, तो पश्चिमी राजस्थान की स्थिति थोड़ी नॉर्मल है दोस्तों, यानी कि जो ग्रीन क्षेत्र में है तो इसका मतलब अधिकांश जिलों का मौसम साफ रहेगा। कई जिलों में छिटपुट तो हल्की बारिश हो सकती है। पूरी खबर जानेंगे जिले वाइज डिटेल से कि आज किन किन जिलों में भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है। तो दोस्तों जिले वाइज डिटेल की यदि हम बात करते हैं तो दोस्तों इन जिलों में दोस्तों भारी बारिश की संभावना बताई गई है। आपको ये हैं वो ज़िले जिनमें सबसे ज़्यादा आज भारी बारिश होगी, यानी कि मानसून छाए रहेंगे सारे दिन दोस्तों। तो इसमें मुख्यतः आ रहे हैं, देखो दोस्तों सीकर और झुंझुनू का कुछ हिस्सा आ रहा है हालांकि, और इसके अलावा अलवर है, जयपुर, दौसा, भरतपुर, करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर का भी कुछ हिस्सा सम्मिलित है इसमें दोस्तों। इसके अलावा टोंक है, अजमेर है, भीलवाड़ा, बूंदी, कोटा, बारा, झालावाड़, यानी कि इन जिलों में तो दोस्तों है ही बारिश खैर, जिसमें अलवर, जयपुर, दौसा, टोंक, अजमेर, सवाई माधोपुर, करौली, भरतपुर इन जिलों में है। लेकिन इन जिलों में भी दोस्तों अब संभावना बढ़ती ही जा रही है, जिनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। आज इन जिलों में भारी बारिश हो सकती है, जिसमें भीलवाड़ा है, बूंदी, कोटा, बारा, झालावाड़, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, डूंग और डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, जालोर, सिरोही का कुछ हिस्सा, पाली का कुछ हिस्सा। पाली में भी दोस्तों अभी कुछ ही दिनों में यानी कि बहुत दिनों से बारिश नहीं हो रही, लेकिन आज संभावना है और आज नहीं तो दोस्तों कल तो भयानक संभावना है। मैं आपको बता देता हूँ, मौसम विभाग ने 5 अगस्त के बाद भारी बारिश बताई है अपने राजस्थान में। वो हर स्थिति से दोस्तों हम आपको अवगत कराते रहेंगे, आप निश्चिंत रहें। आपको मौसम की एकदम सटीक जानकारी मिलेगी कि अपने राजस्थान में किस किस ज़िले में भारी बारिश की संभावना है। धन्यवाद।